नियोजन नीती के खिलाफ छात्र संगठनों की और से आहूद जारखंड बंद के दूसरे दिन प्रदर्शनकारी रविवार सुभा सड़कों पर उत्रे बंद समर्थकों ने राची के और मांजी के निकट राची पटना हाईवे को जाम कर दिया सड़क जाम के कारण NH-39 पर और मांजी के निकट करीब 3 किलो मीटर तक वहनों की लंबी कतार लग गई बाद में पुलिस ने जाम हटा कर अवागमन को शुरू कराया जाम में छोटे से लेकर कई बड़े वहन घंटों फासे रहे गर्मी के कारण वहन में सवार यात्रियों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा पुलिस काफी देर तक बंग समर्थकों को समझा कर जाम हटाने की कोशिश में जुटी रही लेकिन प्रदर्शनकारी सड़क से हटने को तयार नहीं थे जिसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीों को ख़बेड कर जाम हटाया नहीं चलता हो दो दिन गाली नहीं चलता हो क्योंकि जारकन पर साथ-चालिस चल रहा है और सभी बस आस शालखन परदेश में निकाल रहे हैं और मैं आज पुना सुबह से जेतने भी दुकानदार समीती हैं बजार संग हैं बस एसोसियेशन हैं हम गुलाब भूल देके संवेधानिक तरीके से निवेदन करते हैं कि राज के छात्र महा संकट पे हैं पूरी तरह स्वच्छा से बंद करके बंदी को सफल बनाने में सहींग करें करें अभी अब हमेरा चात्र निकल के बंदी करें कहा कोई देके पूरा सन्नाटा है है और शुब बन नहीं रहेगा क्योंकि राज के लिए कि यृण रहे हैं इस राज के गठन क्यों हुआ है सावा तिन करोर जंता का प्रस्ण है पूरे ओपेन फोर ओल कर दिया जा रहा है इसलिए हम लोग सुबह से पहले हाथ जोर रहे हैं अगर हाथ जोरते हुए अगर बंदी नहीं कराएंगे बाहरी तत्वा तो जारखंडी लोग जारखंडी इस्टाल में जोई की जबाब भी द अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले